हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Devisha ज्योति ब्लॉग में। देखिए Devisha यहाँ पे आ, ये ओपन करेगी क्योंकि अभी आया है, नायका से मंगाई है। तो देखिए ये अपने बालों में यही लगाती है क्योंकि जब से स्पा करवाई है ना तो वही बोले हैं ना लगाने के लिए, तो वही लगाती है ये, नहीं तो इसके बाल ना बहुत ज़्यादा दोमोहे हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक हेयर सीरम आया है, शैम्पू है ये, स्ट्रेक शैम्पू जो है वही है, और इसी कंपनी का ये जो क्रीम है इसको भी अपने बालों में लगाती है धोने धोने के बाद। और ये देखिए ये सीरम है, ये तो मैं भी, भी लगा लेती हूँ, जैसे बाल ज़्यादा उलझा हुआ रूखा सूखा होता है तो उसके लिए ये देखिए सीरम है, स्ट्रेक सीरम जो है तो बहुत अच्छा है। तो मैं भी एक दो साल से, मैं भी एक साल से करीब यूज कर रही हूँ। Devisha लाती है तो मैं भी लगाती हूँ साथ में, मैं अपने लिए भी एक शीशी मंगा रखी हूँ। तो देखिए ये सीरम है तो बहुत अच्छा है, जिनका बाल रूखा सूखा है उलझा हुआ रहता है तो ये लगा लो एक बूंद तो मतलब बढ़िया हो जाता है, मुलायम बाल, जल्दी सुलझ भी जाता है। और ये देखिए यहाँ पे हम बाज़ार से मटर लेकर के आए हैं, तो Devisha अभी छील रही है, मैं खाना बना लूँगी उसके बाद फिर मैं भी छीलने लग गई हूँ। तो देखिए इतना Devisha छीली हुई थी पहले से, उसके बाद मैं छील लूँगी। और जो मतलब ग्रीन ग्रीन जो मटर जो कच्ची वाली है उसको छील लूँगी और पक्की वाली को साइड में कर दूँगी, उसको अलग मैं रखूँगी क्योंकि इसको हमें फ्रीज़र में और store करना है। तो मैं आगे भी बताऊंगी वीडियो में कि किस तरीके से store करना है, पूरे साल के लिए आप store करके रख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने गर्म पानी खौला लिया है एक बर्तन में, ताकि हमारे अच्छे से जो मटर है वो डूब जाए। तो हमारा यहाँ पे दो किलो मटर था, तो उसमें से मैंने आधा किलो मटर को अलग कर दिया था क्योंकि ज़्यादा पके पके थे तो उसको हमने अलग हटा लिया था। ये देखिए बिल्कुल मुलायम वाला जो मीठा वाला जो मटर होता है वो है हमारे पास। तो हमने पानी में दो चम्मच चीनी डाला था और देखिए उसके बाद हमने मटर डाल दिया है। इसको एक बॉयल और आने देंगे, एक बार और खौलेगा, उसके बाद फिर मैं इसको वहाँ से निकाल लूँगी। देखिए खौलने लग गया है मटर अच्छे से, तो इसको अब हम निकाल करके ठंडे पानी में डाल देंगे। मेरे पास बर्फ़ अभी नहीं था तो अभी इतना ज़्यादा गर्मी भी नहीं है, तो मैंने नल का ही पानी नॉर्मल लिया है ताकि ठंडा हो जाए अच्छे से, नहीं तो गर्म पानी की वजह से ज़्यादा पक जाएगा, तो इस वजह से ठंडा करना है इसको। इसके बाद फिर मैं एक कपड़े, साफ़ कपड़े पे निकाल लूँगी इसे। देखिए ये ज़्यादा इसको नहीं पकाना है और इस तरीके से जब हो गया तो हम निकाल ले रहे हैं कपड़े पे। नीचे मैंने थाली रखा है, ऊपर से मैंने एक साफ़ कपड़ा रखा है, मतलब जो तौलिया था पुराना जो किचन में मैं यूज करती हूँ, तो उसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था, उस पर हमने रख दिया है। और इसको अच्छे से पोंछ लेना है, पानी नहीं रहने देना है। तो देखिए इसको अच्छे से पोंछ लूँगी, उसके बाद मैं पन्नी में किस तरीके से store करती हूँ अभी आप देख लीजिएगा। और पूरे साल के लिए मैं मटर भी रखती हूँ, इसी तरह से स्वीट कॉर्न भी रखी हुई हूँ मैं फ्रीजर में।
तो देखिए इस तरीके से अच्छे से इसको पानी बस सुखा लेना है, उसके बाद मैं पन्नी में भर दूँगी। तो देखिए हमारे पास ऐसे जो ये जीप वाली पन्नी होती है ना, तो वो एक ही था मेरे पास रखा हुआ, तो अभी दुकान से नहीं लाए, भूल गए थे लाना। तो चलिए देखिए एक हम दिखा दे रहे हैं कि अगर ऐसा पन्नी आपके पास है तो इसमें भी भर सकते हैं या नहीं तो फिर मैं दूसरे तरीके वाले पन्नी भी दिखाऊंगी आपको। तो देखिए इसमें मैंने इतना मटर को भर लिया है, क्योंकि हम दो किलो मटर लाए थे तो उसमें थोड़ा पका हुआ निकल गया था, तो उसको अलग हमने हटा लिया कि फ्राई करके अपना नाश्ता में चाय में खा लेंगे उसको। और जो पकी, जो मुलायम वाला मटर जो मीठा वाला है उसको हमने स्टोर करने के लिए उबाल लिया था। तो देखिए इस तरीके से पन्नी में, ये मेरे पास बड़ा पन्नी है तो इसको मैं सारे डाल लूँगी और उसके बाद मैं दिखाती हूँ इस पन्नी को क्या करूँगी कि बहुत ज़्यादा बड़ा है और इसको भी हमें सील पैक करना है, तो किस तरीके से हमें करना है वो भी आप देख लीजिए। तो मैं मोमबत्ती के सहारे इसको सील पैक कर दूँगी और ऊपर से पन्नी थोड़ा काट करके मैं छोटा कर लूँगी। तो देखिए इस तरीके से आप पैकेट बना के रख सकते हैं फ्रीजर में अपने पूरे साल के लिए स्टोर करके। देखिए होममेड मटर हो गया ये। तो इस तरीके से मैं रखती हूँ, हर साल रखती हूँ और अभी और रखूँगी। अभी तो मैं दो ही पैकेट बनाई हूँ, अभी और मिलेगा मटर तो मैं लेके आऊँगी और रखूँगी। अभी पच्चीस रुपये के जी है मटर, और फिर अगर बाज़ार से लेने जाएंगे तो यही मटर आपको सौ डेढ़ सौ रुपये किलो मिलेगा, ज़्यादा ही मिलेगा, क्योंकि एक पाव का जो मटर के पैकेट लाते हैं वो हमें पैंतालीस से पचास रुपया के करीब मिलता है। और देखिए यहाँ पे हम दाल चढ़ा लिए हैं, तो दाल में एक टमाटर डाला है, एक हरी मिर्च डाला है, हल्दी डाला है, नमक स्वाद के अनुसार डाला है। और मैं दाल डेली मिक्स बनाती हूँ, उसमें चना होता है, अरहर होता है, मूंग होता है, लाल वाली मसूर होता है। तो मैं डेली यही यूज करती हूँ, कभी कदाल चना वना के बनाती हूँ। देखिए यहाँ पे दाल हमारा बन रहा है, जब तक जब तक हम बैगन काट ले रही हूँ। एक बैगन मेरा बड़ा सा था तो उसमें एक आलू डालूंगी और बैगन की सब्ज़ी बनाऊंगी। इसमें हम उड़द दाल के जो जो बड़ी पिछले साल के रखी हुई है, जो बड़ी हम बनाते हैं ना, तो उसको भी मैं डालूंगी बैगन में, बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी बनता है बैगन में। तो मैं बड़ी भी डालूंगी इसमें। तो देखिए मेरे पास पहले का थोड़ा सा बड़ी रखा हुआ था, तो चलिए अभी काट लेते हैं सब्ज़ी, उसके बाद मैं फिर किचन में आ जाती हूँ, फिर किचन में आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से मैं बैगन की सब्ज़ी आज बनाऊँगी। तो देखिए ये बड़ी हमने ले लिया है इस तरीके से, जो बड़ी बना हुआ जो है उड़द दाल का है, हमारे चने दाल के भी बनते हैं, उड़द का भी बनता है। तो देखिए हमने एक चम्मच तेल डाला है, तेल को गर्म होने दिया है, उसके बाद हमने बड़ी डाल दिया है, ज़्यादा नहीं डाला है, आठ से दस बड़ी डाल दिया हमने। इसको भून के लाल करके निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से इसको लाल करके भून लेना है। और देखिए हमारा लाल हो गया है बड़ी, अब इसको निकाल लेंगे। और उसके बाद फिर इसमें थोड़ा सा तेल डाल करके हम सब्ज़ी फिर छौंकेंगे। तो देखिए ये हमारा बड़ी भुन गया है अच्छे तरीके से, तब इसको हम निकाल ले रहे हैं कटोरी में।
और बड़ी मुझे बहुत पसंद है। मैं किसी दिन खाली बड़ी भी बना के आपको दिखाऊंगी, शेयर करूंगी रेसिपी। तो ये बैगन के साथ मैं बना रही हूँ। तो देखिए थोड़ा सा चम्मच, एक चम्मच तेल हमने और डाला है सरसों का। इसमें थोड़ा सा मेथी दाना, आठ से दस दाना डाला है, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा मेथी डालने पे कड़वा हो जाएगा। और देखिए उसके बाद हमने प्याज डाल दिया है और इसमें आलू डाल देंगे, एक जो कटा हुआ आलू है उसको डाल देंगे। थोड़ा सा प्याज के साथ ही मैं आलू को भी भून लूँगी। और प्याज भी हमारा थोड़ा ब्राउन हो जाएगा। उसके बाद फिर मैं इसमें बैगन की सब्ज़ी काट, जो काट के रखी हूँ पानी में, उसको मैं डाल दूँगी। तो बैगन पा, पानी में अगर रख देंगे काट के थोड़े देर के लिए तो उसमें से जो लाल लाल जो होता है ना, तो कड़वाहट तो निकल जाता है, तो सब्ज़ी अच्छी बनती है। तो आप भी बैगन को काट के थोड़े देर के लिए पानी में रख दीजिएगा, जैसे दस पंद्रह मिनट हो गया। तो देखिए मैं फिर बैगन को अभी पानी में ही छोड़ रखी हूँ काट करके भगोने में। और देखिए पानी से निकाल करके मैंने बैगन को डाल दिया है। अब इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे ढक करके, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब बड़ी को लास्ट में डालना है, वो भी मैं दिखाऊंगी, आप देखते रहिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा तभी समझ में आएगा। तो देखिए नमक स्वाद के अनुसार हम डाल दिए हैं इसमें बैगन में। और इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे जब तक हम सिल पे मसाला तैयार कर लूँगी, जो कि देखिए मसाला में हमने दो हरी मिर्च लिया है, थोड़ा सा सरसों दाना लिया है, मतलब आधा से भी आधा चम्मच होगा, और काली मिर्च और जीरा और लहसुन, बस इतना ही का हमने पेस्ट बना लिया था। और हल्दी हमने डाल दिया और इसमें फिर दो छोटे साइज़ का कटा हुआ टमाटर हमने डाल दिया है। और उसके बाद इसको अच्छे से मसाला को पहले भून लेंगे जब तक मसाला में खुशबू आ जाए, मतलब अच्छे से भुना जाएगा। और देखिए दाल हमारा बन के तैयार हो गया है इधर। तो मसाला अच्छे से भूनेंगे इसको और उसके बाद हम देखिए इसमें बड़ी डाल दिए हैं, थोड़ा पानी और डालेंगे उसको फिर और भूनेंगे थोड़ा, क्योंकि अगर पहले बड़ी डालेंगे तो टूट जाते हैं, तो इस वजह से मसाला भूनने के बाद इसमें हमने बड़ी डाल दिया। और अब छोटे गिलास से दो गिलास पानी डालेंगे, यानी कि दो कटोरी, ताकि हमारा बैगन की सब्ज़ी अच्छे से पानी में डूब जाए। और इस तरीके से अगर पानी नहीं डालेंगे तो बड़ी आपका नहीं फूलेगा, तो इस वजह से पानी डालना ज़रूरी है इस सब्ज़ी में। इसको ढक देंगे धीमी आंच पे। अब इसको पकने देते हैं। और इसको देखिए फिर पानी सारा सूख गया, हमारा सब्ज़ी बनके भी तैयार हो गया और बड़ी भी बन गया, मतलब इसमें पक गया। तो चलिए एक हम डोंगे में निकाल लेते हैं सब्ज़ी को, कढ़ाई को खाली कर लेते हैं, यानी कि धो लेंगे। और कुकर को भी अभी खाली कर लेंगे क्योंकि दाल को तड़का लगाने के लिए। चलिए देखिए हमने एक छोटा सा फ्राई पैन को रख लिया है। इसमें हम देखिए थोड़ा सा सरसों तेल डालेंगे, एक चम्मच, ज़्यादा तेल नहीं डालना है मुझे।
उधर हमारा चावल भी बन रहा है, हमने बीच वाले चूल्हे पे दूध भी उबाल लिया, उधर हमारा चावल पक रहा है। तो देखिए हम इसमें जीरा डाले हैं और हींग डाले हैं तड़के में, और प्याज और लहसुन कटा हुआ है, एक हरी मिर्च है, क्योंकि एक मिर्च हमने दाल में भी डाला था तो इस वजह से। और लाल मिर्च मैं कम यूज करती हूँ, गर्मी के दिन आ रहा है तो नहीं यूज करूँगी, क्योंकि हमारे पति को बीपी भी है, शुगर भी है, तो इस वजह से लाल मिर्च मैं यूज नहीं करती हूँ ज़्यादा, बहुत कम करती हूँ। देखिए इधर हमने चावल के पानी उबल गया था तो उसमें हमने चावल धोया हुआ डाल दिया है। धो करके मैं चावल रखी हुई थी तो उसको मैंने डाल दिया। इधर हमारा दाल का तड़का बन के तैयार हो रहा है। तो देखिए दाल का तड़का मतलब ब्राउन हो गया था तो उसमें हमने दाल को डाल दिया है। मेरा आज का लंच दाल चावल और आलू बैगन और बड़ी की सब्ज़ी बन के तैयार हो गया। और देखिए ये हमारा चावल भी बन गया है। अब इसमें से हम मांड को निकाल लेंगे। देखिए हम इस तरीके से निकाल लिए हैं। नीचे हमने एक कटोरी रख दिया है तो उसमें जो भी मार गिरेंगे या चावल गिरेंगे तो चावल निकाल करके फिर मैं बाहर चिड़िया को डाल देती हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैं निकाल ली। अगर मेरे घर कोई मेहमान भी आते हैं तो बड़े पतीले में हम चावल इसी तरीके से बनाते हैं और एकदम खिला खिला चावल बनता है।